knowledge Brook के फीचर्ड Current Affairs के वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Sambal Yojana। Sambal Yojana Madhya Pradesh शासन की एक महत्वाकांक्षी योजना है, जिसमें गरीब और अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को संबल मतलब एक प्रकार की शक्ति प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। यह योजना वर्तमान सुर्खियों में है, इसलिए आज हमारे फीचर्ड Current Affairs का टॉपिक है। आपको बता दें कि इस संबंधित वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध हो जाएगा और ग्रुप की जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इसके अतिरिक्त जिन भी टॉपिक्स को हमने कवर किया है फीचर्ड Current Affairs में या फिर MPGK के अंतर्गत, उनकी भी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक के माध्यम से मिल जाएगी। उम्मीद करते हैं कि यह टॉपिक आपको समझ में आएगा और आप इसको सराहेंगे और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। बात करते हैं Sambal Yojana क्या है। तो पहले इसकी पृष्ठभूमि को समझते हैं कि यह वर्तमान में सुर्खियों में क्यों है। पिछले कुछ समय से इसकी फंडिंग रोक दी गई थी, तो फिलहाल 5 मई को इसको दोबारा स्टार्ट किया गया, जिस वजह से यह सुर्खियों में रही। बात करते हैं कि Sambal Yojana अप्रैल 2018, मुद्दे की बात यह है कि इसकी डेट पर कई बार प्रश्न बन जाते हैं, तो इसका जवाब है कि अप्रैल 2018 में इस योजना की शुरुआत की गई। साथ ही कुछ और फैक्ट हैं कि 18-19 में 703 करोड़ रुपए की राशि का व्यय भी किया गया था इस योजना के माध्यम से। अब यह माना जा रहा है कि क्योंकि 5 मई को पुनः इस योजना के जितने भी फंड थे वो सरकार ने जारी कर दिए हैं, तो इसके कार्ड पुनः काम करेंगे और लोगों को इसका फ़ायदा बखूबी मिलने लगेगा। Sambal Yojana के पहले और ज़िंदगी के बाद कहा जाता है कि बच्चे के जन्म से लेके और मरण तक इस योजना में प्रावधान किए गए हैं। चलिए एक एक कर कर इनको समझते हैं। जन्म से मृत्यु तक साथ निभाने वाली यह योजना कैसे? योजना का उद्देश्य गरीब एवं अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के हितग्राहियों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना है। मुख्य उद्देश्य यही है कि अनुसूचित जाति और जनजाति के साथ जो गरीब परिवार हैं उनको सामाजिक सुरक्षा मिल सके। इसमें कुछ प्रावधान हैं। जन्म से पहले मतलब गर्भवती को प्रसव के पूर्व 4000 रुपये, ताकि वह अपना भरण पोषण जो भी संबंधित दवाइयां हैं वह सही रूप में ले, मतलब जन्म से बच्चे को जन्म देने के पहले 4000 रुपये प्रदान किए जाएंगे और प्रसव के पश्चात मतलब जन्म देने के पश्चात 12000 रुपये। यह तमाम जो राशि दी जा रही है यह भरण पोषण और आहार के लिए दिए जा रहे हैं। बच्चों की शिक्षा निःशुल्क होगी, मतलब Sambal Yojana के तहत जो परिवार, और वैसे भी शिक्षा निःशुल्क, बहुत सारे प्रावधान हैं शिक्षा को प्रमोट करने के और निःशुल्क करने के, तो बच्चों की शिक्षा निःशुल्क होगी Sambal Yojana के तहत। 8वीं तक निःशुल्क किताबें, बच्चों को 8वीं तक की किताबें नहीं खरीदनी होंगी। यूनिफॉर्म निःशुल्क रूप से दिए जाएंगे और मध्याह्न भोजन की व्यवस्था भी की जा रही है, और मध्याह्न भोजन तो एक पुराना कार्यक्रम भी है।
आगे बात करते हैं, इस योजना के तहत हितग्राहियों को मुख्य रूप से क्या मुख्य रूप से प्रदान किया जा रहा है? सामान्य या असामयिक मृत्यु पर दो लाख रुपए, मतलब आमतौर पे जब लोगों की उम्र के साथ मौत हो जाती है तो उस पर दो लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। दुर्घटना में मृत्यु पर चार लाख, अगर किसी व्यक्ति की आकस्मिक दुर्घटना में मौत हो जाए तो चार लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। स्थायी अपंगता पर दो लाख रुपए, जब लोगों को स्थायी अपंगता हो जाए तो उनको दो लाख रुपए दिए जाते हैं। आंशिक स्थायी अपंगता में एक लाख रुपए की सहायता देने का प्रावधान है। और अगर किसी को आंशिक अपंगता जैसे हाथ वगैरह का काम ना कर पाना ढंग से या किसी दूसरे प्रकार की कोई भी अस्थायी या स्थायी आंशिक अपंगता, उसमें एक लाख रुपए का प्रावधान है। मतलब मौत, दुर्घटना में मौत, स्थायी अपंगता और आंशिक अपंगता, इन तमाम केसों में या तमाम संबंधों में जो रुपए हैं वो सरकार की तरफ से प्रदान किए जाएंगे। हितग्राहियों की मृत्यु होने पर उनके परिवार को पाँच हज़ार रुपये अंत्येष्टि सहायता, मतलब जब लोगों की मौत हो जाती है तो जो अंत्येष्टि का कार्यक्रम परिवार के सदस्य करते हैं उसके लिए पाँच हज़ार रुपये का प्रावधान है। और घर के सदस्यों को लघु उद्योग में उत्पन्न जो भी सहायता है वह सरकार के द्वारा दी जाएगी। उद्देश्य यही है कि अगर परिवार का मुखिया या परिवार का महत्वपूर्ण सदस्य जो परिवार का भरण पोषण कर रहा था उसकी मौत हो जाती है तो परिवार सड़कों पर ना आ जाए और परिवार को पर्याप्त सहायता मिल सके। इसको ध्यान में रखते हुए यह तमाम योजनाएं और इस तरीके से यह पूरी व्यवस्था की गई है। एक और महत्वपूर्ण Sambal Yojana से ही जुड़ा तत्व है कि बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए Super 5 Thousand, मतलब जो सब सर्वोच्च प्रदर्शन करने वाले पाँच हज़ार बच्चे जिनके परिवार Sambal Yojana हितग्राहियों की सूची मनाते हैं, उनको तीस तीस हज़ार रुपये का प्रोत्साहन राशि बारहवीं में अच्छे अंक लाने के लिए दिए जाएंगे। कक्षा बारहवीं के बाद अगर ये बच्चे आईआईटी, आईआईएम या इंजीनियरिंग अथवा मेडिकल कहीं भी एडमिशन लेते हैं तो सरकार उनकी फ़ीस की व्यवस्था भी करेगी। इस प्रकार शिक्षा में एक सुदृढ़ व्यवस्था Sambal Yojana के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई और देखरेख के लिए की गई है। बात करते हैं खेलकूद में भी अव्वल छात्रों के लिए प्रोत्साहन राशि, मतलब Sambal Yojana में जन्म, मृत्यु, अध्ययन के साथ साथ खेलकूद को भी कवर किया हुआ है। खेलकूद में किस तरीके से योजना है, तो Sambal Yojana के हितग्राहियों को खेलकूद में प्रोत्साहन दिया जाएगा, जिसमें खेलकूद जो प्रदेश में है उसको प्रोत्साहन मिले और नए-नए खिलाड़ी प्रदेश से निकलकर देश में नाम रोशन करें। योजना में पंजीकृत परिवार के ऐसे सदस्य जो अखिल भारतीय विश्वविद्यालयीन राष्ट्रीय खेलकूद प्रतियोगिता में भाग लेते हैं तो उन्हें पचास हज़ार की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। जो लोग अखिल भारतीय मतलब पूरे भारतीय विश्वविद्यालयीन राष्ट्रीय खेलकूद प्रतियोगिता होती है उसमें भाग लेंगे तो पचास हज़ार राशि की प्रोत्साहन दिया जाएगा। तो यह एक अच्छ-, अच्छी राशि होती है किसी भी खिलाड़ी को उसके लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहन देने के लिए। तो इस प्रकार यह पूरा सफ़र था Sambal Yojana का। उम्मीद है कि आपको यह पूरा डिस्क्रिप्शन काफ़ी उम्दा लगा होगा।
प्लीज़ इस चैनल को, इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपने जो भी कमेंट हैं वो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। और एक बार फिर आपको मैं बता दूं कि MPGK का वीडियो सुबह आता है और जो स्पेशल Current Affairs या फीचर्ड Current Affairs का वीडियो है वो आता है शाम को। तो कृपया हमारे साथ बने रहें और आपको संबंधित वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है कि टेलीग्राम ग्रुप से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।